अमेरिका के लास वेगस में हमले में मरने वालों की संख्या उंस्टर तक पहुँच गई है अभी तक किसी आतंकी संगठी ने इसके जिम्मेदारी नहीं ली है श्रीनगर के B.S.F. कैम पर आतंकवादियों ने फिदाइन हमला किया इस दोरान B.S.F. के जवानों और आतंकवादियों के बीच में गोली बारी हुई है और दो आतंकियों को हमारे जवानों ने धेर कर दिया है वहीं तीन B.S.F. के जवान सख में हुए है श्रीनगर में हुए आतंकी हमले के जिम्मेदारी जैशे मोहमद ने ली है इस हमले को देखते हुए श्रीनगर के सभी स्कूल और कॉलिजिस को बंदे रखने के आदेश दिये गए है पाकिस्तान के विदेश मंत्री ख्वाजा आसीफ ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी को लेकर आपति जनक टिपणी की ख्वाजा आसीफ ने एक पाकिस्तानी न्यूस चैनल से बाचीत में प्रधान मंत्री को आतंकवादी बताया और आरेसेस को आतंकी संगठन राश्वती रामनात कोविंद अपनी अफरीका यातरा के लिए आज रवाना हो रहे हैं 6 अक्टूबर तक उनका ये दौरा चलेगा इस दोरान राश्वती जीबूती और इथोपिया का दौरा करेंगे आपको बता दे कि बता और राश्वती रामनात कोविंद का ये पहला विदेशी दौरा है प्रधान मंत्री नरेद मोदियाच इमाधिर प्रदेश के दौरे पर रहेंगे यहां बिलासपुर में अखिल भारतिय आयर विज्ञान संस्थान का शिरा नियास करेंगे केरल में BJP और राश्टी स्वेम सेवक संग के कारिकरताओं के हत्या के विरोत में 15 दिन की जन सुरक्षा पदियातरा करेगी इसी सिलसले में पाटी अध्यक श्रमित शहा पदियातरा की शुरूवात करेंगी ये पदियात्रा कन्नूर जिले के पयन्नूर से शुरू होकर 15 दिन तक चलेगी और केरल के 14 में से 11 जिलों से होकर गुजरेगी राजिस्तान कॉंग्रिस के प्रमुख सचिन पाइलिट ने कहा है कि अब समय आ गया है जब राहुल गांधी को पार्टी की जिम्मेदारी ले लेनी चाहिए उन्होंने उम्मीद जताई है कि राहुल दिपावली के कुछ समय बात ये जिम्मेदारी समभा सकते हैं नेदिली में राश्पती रामनात कोविंदे ने देश में अन्य पिछडा वर्ग के उपवर्गी करण के परिक्षण के लिए आयोग गठित किया है गोवा के के टी सी बस स्टैंड पर अचानक आग लगने से हड़कम पमच गया इसके बाद दमकल की छे गाड़ियां मौके पर पहुँची और आग पर काबू पाया गया आज मुक्यमंद्री योगिया अधितिनाद की क्याबनिट की बैठक लखनों में कई अहम प्रस्ता आपर मोहर लग सकती है श्राम पांच बजे लोग भवन में ये बैठक होगी इलहाबाद में BSP नेता राजिश यादो की गोली मार कर हत्या कर दी गई जैसे ही पुलिस को इसकी सूचना मिली पुलिस मौके पर पहुँची फिलहाल शव को पोस्ट मॉटम के लिए भेजा गया है लखनों में स्वचिता के ख्षेतर में सराहनी काम करने वाले लोकों को मुख्यमंत्री के ओर से नामित किया गया है जिसमें नॉड़ा जिलाधिकारी मेरट जिलाधिकारी समिच सोला लोग शामिल है राहुल गांधी के अमेची दोरे को प्रशासन की तरफ से हरी जंडी दे दी गई है डियम ने कहा है कि हमने उनके दोरे पर रोक नहीं लगाई थी हमने सिर्फ यहां के हालात से उन्हें अउगत कराया था कानपूर महवे बवाल को लेकर क्याबिनेट बंतरी सतीश महाना ने कहा है कि निश्चे तोर पर पुलिस की बड़ी चूक है इस मामले में दोशियों के खिलाफ कारवाई की जाएगी कानपूर में हुए बवाल पर क्याबरेट मंत्री सत्य देव पच्वारी ने बेतु का बयान दिया है और कहा है कि छोटी घटना बवाल तब तक बड़ा नहीं होता जब तक कई लोगों की जान नहीं जाती है बलिया में ताजिया जुलूस के दौरान भुवे विवात के बाद प्रशासन निधार 144 लागू कर दी है माहौल को तनावपूर ने देखते हुए भारी संख्या में पुलिस बल को तैनात किया गया है देवबंद में बीजेपी ने नगर मंत्री को सिपाही ने सिर्फ इस बात पर थपड़ ज़र दिया क्योंकि नगर मंत्री ने सिपाही से उसके पडोस में होने वाले गलत कामों के बारे में पूछा था इस घटना को लेकर इस्थानी विधायक ने निंदा की है इलहबाद में एक महिला के उपर दबंगों ने तेजा प्हेंग दिया उसके साथ दुश्कर में भी हुआ महिला का इलाज अस्पताल में चल रहा है महिला का आरोप है कि उसके स्कूल के ही कर्मचारी ने साथी के साथ मिलकर उसे अगवा किया पत्यपुर के मलवा थाने के बुधयापुर गाउं में पांच साल की मासुम के साथ हैवानित का मामला सामने आया है परिजनों का कहना है कि पिडित अपनी मा के कहने पर खेत की तरफ जा रही थी तबी गाउं के युवक ने उसके साथ दुश्कर मुकिया संतिकबरिनगर के हैसर ब्लॉक में आने वाले ग्राम सभागोपीपूर में 300 की आबादी वाले गाउं में अब तक एक भी शौचाले नहीं बना है लेकिन कागजात में यहां सभी के घर में शौचाले बन चुका है ग्रामिन को आरोप है कि उनके नाम पर पैसा निकाल लिया गया और उन्हें शौचाले बनाकर नहीं दिया गया वहीं जिला पंचायत अधिकारी जांच की बात कहकर अपना पलराज हाड़ रही है शावस्ती में दुर्गा प्रतीमा विसरजन के दौरान बवाल हो गया जहां दुर्गा की प्रतीमा पर अराजक तत्वों ने अंडा और मांस फेका जिससे हिंसक छडप होगी छडप में एक इवक गंभी रुप से खायल हुआ है ब्रेली में ताजिया निकालने को लेकर बवाल हुआ अंधेरे का फायदा उठाकर जम कर पत्थरा हुआ बताय जारा की ताजिय का रास्ता बदलने को लेकर यहां पर हंगामा शुरू हुआ था इलाकी में भारी संख्या में पुलिस बल को तैनाद किया गया है मुझदफर नगर में एक बड़ा रेल हाथसा टल गया फिर उसी जगे दर्चनों क्लिप निकली पड़ी मिली थी जहां हाथसा हुआता सुचना पर विधायक विक्रम सैनी यहां पहुँचे खताली से विधायक विक्रम सैनी ने रेल कर्मचारियों को जमकर फटकार लगाई और खुद ही ट्रेक को दुरूस्त करने में जुट गई शावस्ती में 16 सार की छात्रा की सांप के डसने से मौत होगी छात्रा को समय सांपने डसा जब घर में खाना खा रही थी अस्पताल ले जाकर उसे बचाने का प्रयास भी हुआ लेकिन छात्रा ने रास्ते में ही दम तोड़ दिया मेरट में शॉपिंग मौल तिनेमा हॉल में पाई गई अनिमित्ता को देखते ही मेरट पुलिस ने अपनी कमर कसली है SP City ने भारी पुलिसवल के साथ शहर के मौल में चेकिंग की मेरट में चोरों ने एक मोबाईल कारुबारी के घर को निशाना बनाते हुए 20 लाख की जुल्ड़ी और 5 लाख का कैश लेकर फरार हो गए कानपुर देहाद के एक मीजी अस्पताल की मालिक और मैनेजर का स्टाफ नर्स की रेप के बाद हत्या करने का मामला सामने आया है अगबरपुर कोतवालिक श्वेत्र के कजबा अगबरपुर का मामला है जहां राजावत अस्पताल की स्टाफ नर्स का शव संदिक दहालात में उसके कमरे में फांसी के फंदे पलट का हुआ मिला है ग्रेटर नॉड़ा में पुलिस और बदमाशों के बीच मुटभेड होगे जिसमें दो बदमाशों को गोली लगी है जबकि एक सिपाही गंभी रुप से घायल है जिसे अस्पताल में भर्ती कराये गए आपको बता दे के एंकाउंटर के वक्त बदमाश आठ लाग की लूट को अंजाम दे रहे थे श्रावस्ति के गिलावला थाना इलाके में तिलकपुर मोर पर राम नीला के मंच पर बारबालाओं के अश्लील ठुमके लगे पुलिस वाले के सामने ही ये सब हो रहा था इतना ही नहीं मुनपस्त गाना बजाने को लेकर दो गुट पुलिस वालों के सामने ही आपसे भिड़ गए कांकूर पुलिस का एक और कार्णामा सामने आया है यहां एक पुलिस खुद पिटने के बाद भी नयाय के लिए दरदर भटक रही है पुलिस कर्मी उनकी F.I.R. तक नहीं लिख रहे और वो इससे बहुत दुखी है बाकपत के बड़ोत कोट वाली के बड़े बाजार में चोर की पिटाई का वीडियो सामने आया है वाइरल वीडियो में दुकान में चोरी करने आये चोर के दुकानदारों ने जम कर पिटाई की लेकिन इस दौरान चोर मौके से फरार भी हो गया 12 बंकी के अमरगंज गाओं में प्रेमी यूगल का शव मिलने से संसनी फैल गई पुलिस मौके पर पहुँची शव को पोस्ट मॉटम के लिए भेजा गया है मैनपुरी में एक सस्वेंड वे दरोगा ने जहर खा कर जान देने की कोशिश की दरोगा का नाम तौफीक एहमद बताया जा रहा है हलाकि राहत की बात यह रही कि लाज के बाद वो पुरी तरह से स्वस्त हो गई बरेली में कलियोगी मा ने अपनी नवजाद बच्ची के पैदा होने के बाद उसे कुवे में फेक दिया जब बच्ची की कुवे से रोनी के आवाज आई तो लोगों ने उसे बाहर निकाला है अस्पताल में भर्ती कराया है फिलहाल बच्ची के हालत गंभीर है बारबंकी में प्रशासन की लापरवाही से दो संप्रदायों में छड़प हो गई मुर्ती विसरजन और ताजिया जुलूस के दोरान दोनों संप्रदाय आमें सामने आ गए जब कर मार पीट हुई इस दोरान उपदरव्यों ने कई गाड़ियों और दुकानों को भी आके हवाले कर दिया इलाहबाद के नैनी इलाके में ट्रेन से कटने से चार लोगों की दर्दनाक मौत हो गई ये चार लोग एक ही परिवार के थे हादसे के बाद पुलिस मौके पर पहुँची और शवों को पोस्ट मौटम के लिए भीजवाया गया शाजापुर में रहसे में बुखार से हो रही मौत के मामले में समाचार प्लस की खबर का बड़ा असर हुआ है खबर दिखाए जाने के बाद स्वासन मेहक में और जिलापरिश रासिम के टीम मौके पर पहुची और आनन फानन में लोगों को अस्पताल में भरती कराए गया इसके लिए सब ने समाचार प्लस को धन्यवाद भी दिया गाजीपुर के सदर कोटवाली खाना इलाके के पीर नगर में बाद संग्रक्षन किशोर ग्री में उस वक्त अफरा तफ्री मच गई जब एक कॉंस्टिबिल की सर्विस राइफल से गोली चली और इसकी चपेट में आने से एक होमगाट की मौत हो गई जबकि एक स्विपर और एक और शक्स गंभी रुप से घायल हो गया जिने वारा नसी के ट्रॉमा सेंटर के लिए रेफर किया गया मोव में एक पलिस जीप ने दमपत्ती को रौन दिया हासे में दमपत्ती गंभी रुप से घायर होगे जिन्हें अस्पताल में भड़ती कराया गया है डॉक्टर्स की मानित उनके स्थिती काफी कम भी रहे भड़ोही में ट्रेक्टर ट्रॉली से इसकुल जारी दो मासूमों को कुचल दिया इस हादसे में एक की मौत होगी दूसरे का इलाज अस्पताल में चल रहा है फिरोसाबाद में उस वक्त हड़ कम पर मच गया जब एकी वक्त शौच करने के लिए खड़ा हुआ तब इसका पाउंप फिसला और सतर फीट गहरे कुई में गिर गया गनी मती रहे कि फायर बिगेट ने मौके पर पहुंच कर उसे सही सलामत बाहर निकाल लिया बागपत में रफ्तार का कहर देखनी को मिला तीन लोग को ट्रेक्टर ने कुचल दिया दो की मौके पर ही मौत हुगी जबकि एक किशोरी गंभी रुप से घायल है जिसका इलाज अस्पताल में चल रहा है करनाज में पुलिस ने बालू और मिट्टी कावैत खनन करने जा रहे चार ट्रेक्टर को कबजे में लिया पुलिस ने इस मामले में चार लोगों को हिरास्त में ले लिया है आपको बता दे कि कन्नावच के दो ठानों में इस कारवाई में छे लोगों पर मुकद्मा भी दर्ज किया गया है संभल में ताजी की उचाई की विवाद में राद भर ताजियों का जुलूस रुका रहा इस दोरान गाउं के ताजी को बढ़ावाने के लिए पुलिस पर भी पत्रा हो गया जिसमें आथा दर्जन पुलिस का रमी जख्मी हुए आने फाने में मौके पर पहुंची पी एसी इनने मामला शान कराया राय बरेली में मौरम की जुरूस में चल रहे डीजे वाले गाड़ी के सांट बॉक्स हाइटेंशन लाइन की चपेट में आगे जिससे पांच लोग जुलस गे जुलसे विलोगों को आने फानन में जिलास्पताल में भरती कराया गया है सभी लोग खत्रे से बाहर है। बदायू में एक महिला ने कुछ लोगों पर सामुहिक दुशकर्म का आरोप लगाया है सियों ने इस मामले में आरोपी पर मुकदमा दर्च करने के आदेश दे दिये हैं बताय जा रहा है कि आरोपियों ने महिला का एक अश्रिल वीजियो क्लिप भी बना लिया है उसे वा बागरा में पर्स छिनकर भाग रहे चोरों को भीड ने दबोच लिया और जमकर पीच दिया और पूरा मामला वहां लगे सीसी टीवी कैमरे में कैथ हुआ है मैंन पूरी में ताजिया देखने आए दो वर्गों में जमकर मार पीच हुई इसके बाद मौके पर पुलिस की टीम ने पहुँचकर चार लोगों को हिरास्त में लिया पुलिस पूरी मामली की तफ्थीश में जुटी है पिरोजबाद की जिलास्पताल में लाज की दौरान मरीज के साथ आए महिला ने अस्पताल करमचारी को जम कर पीचा बताय जा रहा है कि डॉक्टर और अस्पताल करमचारी मरीज के इलाज में कोता ही बरत रहे ते जिससे गुसा कर महिला ने अस्पताल करमचारी को पीट दिया मौके पर पुलिस पहुँचे और महिला को जैसे तैसे शान कराया मुजफर नगर के चर्थावल ठानक शेतर के गाउन दुधलीव से मानुता को शर्मसार करने वाली खबर आई युवक को भीड ने पीट पीट कर मौत के खाट उतार दिया और मौके पर मौजुद पुलिस तमाश्पीन बनी रही आपको बता दे कि भीड का युवक पर आरुप था कि युवक ने गाउं के गन्ने के खेत में आग लगा दी जिससे फसल नश्ट हो गई है और इसी आरुप में उन्होंने युवक को मौत के खाट उतार दिया गानपुर देहात में शराब के पैसे न देने पर दबंगों ने कीवक को पीट पीच कर मार डाला बारदात के बाद इलाके में तनाओ का माहौल है पुलिस ने मामली की जान शुरू कर दी है गांधी जेन्ती के मौके पर सीतापुर में स्वच्चता मेरथन कायोजन किया गया यहां के प्रभारी मंत्री स्वच्च भागुणा जोशी भी मौजूद रही उन्होंने कहा कि युपी में अपराद लगातार घट रहे हैं और कानून का राज स्थापित हो रहा है बरेली में प्रधान मंत्री के स्वच्च भारत मिशन को आगे बढ़ाते हुए गांधी जेन्ती के मौके पर बीजेपी ने स्वच्चता मेरथन कायोजन कियास मौके पर केंदरी श्रम एवं रोजकार मंत्री संतोष गंगवार प्रभारी मंत्री कानून मंत्री ब्रिजेश पाटक और रत्यमंत्री राजिश अग्रवाल भी मौचुद रहे राश्रुपिता महात्मा गांधी के जोयन्ती पर फैजाबाद में बीजेपी ने स्वच्छता मेराथन रैली निकाली ये रैली शहर के गांधी पार्क से शुरू हुई चौक पर जाकर समापतो ही जिसमें से लोगों ने हिस्सा लिया स्वच्छता मेराथन रैली की अगवाई चुनाव प्रभारी हरिद्वार दूबे निकी रैली में नगरपारी का परिशत्यों से सच भारत मिशन मेराथन दौड का आईजन किया गया साती सरकारी गेर सरकारी संस्ताओं द्वारा भी इस मिशन के तहे जगे जगे सफाई अभियान चलाया गया मुक्यतिती जिले के प्रभारी मंत्री नंद कुमार नंदी ने कर रवाना किया परुखाबाद में भी गांधी जयनती पर बीजेपी ने सच भारत मेराथन का आईजन किया लोगों को सफाई के प्रती चाकरुक किया मुन्दिल खंडक श्रेत्र के अध्याक श्रमानवींद्र सिंग ने बीजेपी कारी करताओं को सच भार्चिता की शपत करने में जुटा है और नई पहली महिला चीफ प्रॉक्टर अपने साइकल दस्ते के साथ कैंपस में पेट्रोलिंग करने निकली इस दौरान चातरों से पूछताच की और उनके आईडी कार्ट भी चेक किये गए जालोन में राश्पुता महत्मा गांधी के जोयंती पर सचता मिरथन का आईज़न किया गया मिरथन के मुक्याती थी राजजी के कारागार और जिले के प्रभारी मंतरी जैकुमार सिंग रहे उनके साथ जिले के तीनों बीजेपी विधायक और सांसत के अलावा वरिष्ट जो बीजेपी निता मौचूद थे। गांधी जैनती के मौके पर और रहिया में प्रदेश सरकार के राजी मंतरी धर्मसिंग सैनी ने जाड़ू लगाकर सफाई अभियान की शुरुआत की शहर में कई सडकों पर मंतरी समेत विधायक और अध्यक्ष जिला पंचायत भी मौजूद रहे साथी सभी को सफाई का स गंदेश भी दिया गया राइबरेली में गांधी जैनती पर रियालिटी चेक किया गया तो शहरी और ग्रामनी लाकों में गंदगी का अमबार मेरा जबकि आज की दिन प्रधान मंतरी ने इस मिशन की शुरुआत की थी गोरकपुर में टाउन हॉल से गांधी प्रतिमा से लेकर इंदिरा अचेतना तीराहा सिविल लाइन्स होते हुए लाल भादु शास्ती के प्रतिमा तक इसकुली छात्रों ने मानोश शिंखला बनाई स्वच्चता की शपत ली साथी उनके दिखाए रास्ते पर चलने का संकल्प दोहराया बस्ती में गांधी जेन्ती पर बीजेपी सांसे धरिश्ट दुएदी और प्रभारी सुभाष यदवन्ष के साथ सेकुन लोगों ने मेराथन में हिस्सा लिया रोडवेस पर साफ सफाई भी की साथी लोगों को भी स्वच्चता की शपत दिलाई कौशामी में गांधी जेन्ती के मौके पर मेराथन का आई जुन किया गया दो किलोमेटर के इस मेराथन में धाई सो एत्रीट्स ने हिस्सा लिया मेराथन में पहला इस्थान सुभाष मौरी को मिला महराज गंज में आंगरमारी कारिकरताओं ने सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया अस दोरान प्रदर्शन कारियों ने जिला मुख्यारे से दांडी यात्रा निकाले और पूरे नगर का भ्रमण कर सरकार के खिलाफ नारेबाजी की गुरकुल में आंगर्बारी कार्यकरताओं ने धर्णा प्रदर्शन कर रही है पिछले एक मेहने से उनका धर्णा जारी उनकी मांग है कि उन्हें राज जीय कर्मचारी का दर्जा दिया जाए उनकी प्रोच साहन राज शीव को भी बढ़ाया जाए संथ कभी नगर में गांधी जयनती के मौके पर बीजेपी के लोगों ने स्वच्चिता मेरा थन का आईजून किया खनीलाबाद के विधायक दिगविजै नाराण जै चौबे के साथ स्याख्डो कारी करताओं ने मेरा थन में हिस्सा लिया साथी लोगों को स्वच्छता की शपत दिलाई कि रोजबाद में नहर किनारे बसाएगे कुछ चुरोगी और दलितों को अब अपने ये घर खारी करना होगा नोटिस उनको नहर विभा की तरफ से मिला है हालकि कुछ समय पहले जिरा प्रशास ने खुद ही इन लोगों को यहां पर बसाये था लेकिन अब इनके आश्याने को उजाड़ा चा रहा है वारण असी में गांधी की प्रतिमा को तोड़ा गया है दून में मुख्यमंत्री ने मुझफण अगर गोलीकांड की तेश्वी बरसी पर शहीदों को शद्धान जली इस दौरान मुख्यमंत्री ने कहा कि उत्तराखंड आंदुलन के दौरान मुझदफण अगर गोली कांड में जिन 28 लोगों ने शहादे दी थी वो उसका सम्मान करते हैं देरादून में गांधी जेयंती के मौके पर राजभवन में प्रार्थना सभा का आयुजन किया गया प्राजिपाल डॉक्टर के के पॉल ने लाल बहदूर शास्त्री की प्रतिमा पर मालियारपन किया उत्तराखंड सरकार ने दीन दियार उपाध्याई सहकारिता किसान कल्यान योजना का शुभारंब किया अब किसान सस्ता कर्ज ले सकेंगे प्रदेश के वित्यमंदीर प्रकाश्पंत रविधैक मिल्ना सिंग चोहन ने से सरकार का क्रांतिकारी कदम बताया है देरादून के लहबाद बैंक में आग लगने से हडकम्फ मचिया इसके बाद आनन फानन में दमकल के दस्ते को मौके पर बुलाया गया और आग पर काबू पाया गया मसूर के कैंपटी में एक उटिलिटी वैन खाई में गिर गे जिसमें दो लोगों की मौके पर ही मौत होगी जबकि दो लोग गंभी रुप से घायल हुए है बागेशवर में 6 से दंबर से लापता ट्रेकर को प्रशासन अभी तक नहीं ढूल पाया है आपको बता दे कि युवक को ढूलने के लिए प्रशासन ने दो गाईड और स्टी आरेफ के जवान को भीजा था लेकिन अब तो कोई पता नहीं चल पाया है लापता युवक 36 ग श्रीनगर में रामपुर्ती राहा कांड की 23 वी बरसी पर आंदुरन कारियों ने गोला पार्क में धर्ना दिया उत्राखन सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया उन्होंने कहा कि अभी तक इस कांड में लिपत दोश्यों के खिलाफ कोई कारवाई नहीं हो पाई है कॉर्बेट नश्रेपार का विद्रानी जोन 15 अक्टूबर से परटकों के लिए खुलने वाला है जिसके त्यारी कॉर्बेट प्रशासन ने कर ली है विकास नगर में गांधी जयन्ती के मौके पर रैली का आयजन किया गया स्कूल के बच्चों ने समाज को सच्छता के प्रती जागरुक किया और बाजार में रैली निकाली गई और लोगों से भी अपिल की गई कि वो भी अपनी अपनी भागीदारी ज़रूर निभाएं और जब गांधी जी का जिकर आता है तो मसूरी का भी जिकर आता है क्योंकि मसूरी गांधी जी की प्रियस थली में से एक थी इसलिए वो जब भी देरादून आते थे तो पहारों की रानी में जाना नहीं भूलते थे आजादी से पहले महत्मा गांधी मसूरी आये थे प्रच्चों ने रेली भी निकाली और साथ में जो जवान थे वो भी भ्रवन करते नज़र आए दूर में विधान सभाधियक्षि प्रेम चल्द अगरवाल शहीद इसमारक पहुंचे राज्या अंदुलन कारियों को श्रधान जली अर्पित की और कहा दुर्भागी ही है कि इतने साल बाद भी मुझफर नगरकान की दोशियों को कोई सजार नहीं मिल पाई है बीजेपी अमिर्टकर मंडल ने देरदून की राजपूर विधान सभा के मन्नू गंजर नाले में उतर कर सफाई अभियान चलाया राष्पिता माहत्मा गांधी की जैनती त्से प्रधान मंतरी के होआन पर जगे जगे अभियान चलाया दूल में महात्मा गांधी के जेंती के मौके पर सची वाले में सफाई अभ्यान चला जिसमें शासन में बैठने वाले बड़े अधिकारियों के साथ ही कर्मचारियों ने भी झाड़ू लगाया साथ ही सची वाले परिस्तर को साफ और स्वच्छ रखने की शपत दिलाई गई और बारिश बंद होने और लंबी चुटी एक साथ पढ़ने के साथ ही नैनिताल में एक बार फिर से परेटकों की खासी भी नजर आई जिससे व्यावसाईयों के चेहरे खिल गए अब हलकी फुलकी ठंड के बीच परेटक यहां कानंद लेने के लिए पहुँचे खटीमा में गांधी जेंती के मौके पर नगरपाली का परिश्वत ने सफाय अभ्यान चलाया नुकरनाटक के जरीये लोगों को सवच्छता के लिए प्रेडित किया गया नगरपाली काधिकारियों ने कहा कि सवच्छ बनाने के लिए शहर को शहर के लोगों की भूमिका भ इनकी अल्मोडा में महत्मा गांधी की जेंती भी धुमदाम से मनाए गई इस दोरान प्रभात फेरी निकाली किया और साथ में सवच्छता मिश्ण को भी आके बढ़ाया गया दूर में मुख्य मंत्री ने सीम आवास में राश्पिता महत्मा गांधी और पूरु प्रधान मंत्री लाल बहादुर शास्त्री के चित्रों पर फुल अर्पित किया और उन्हें याद किया अल्मुडा में भी लाल बाहदु शास्ती महात्म गाधी की जयन्ती के मौके पर अंतराश्टी बुजर्ग दिवस मनाये गया और अल्मुडा के अधिकांश बुजर्ग इसमें खटा हुए जिनोनी चौगार पाटा से कतरित होकर इराजी निकाली चंपावत के बारा कोट में लड़ी धुरा महसव शुरू हो गया है राजी के वित्तेमं पेजल मंत्री प्रकाश्पन्ते ने महसव का शुभारंब किया जिसमें उत्तराखंड की संस्कृती के कई रंग देखने को मिलते हैं गांधी जयन्ती के मौके पर देहरादूर में समाचार प्रस ने जब देखा कि आखिर एक साल पहले शुरू हुए स्वच्चता अभियान का क्या असर देखने को मिल रहा है तो तस्वीरे काफी निराश करने वाली थी क्योंकि जगे जगे एक गंदगी ही फैली हुई थी दिनेश्पूर में हर साल की तरह साल भी बड़े धुमदाम से मूर्तियों का विसर्जिन किया गया मूर्तियों के साथ शुभायात्रा भी उससे पहले निकाली गई लेकिन गांधी जेंती की धूम जहां पूरी राज जिमेती वहीं बीजेपी के प्रदेश कार्याले में ऐसा कोई भी आयुजन नजर नहीं आया गांधी जेंती पर प्रदेश कार्याले में सन्नाटा पसरा रहा बीजीपी संगठन में जल्दी संगठन आत्मक जिलों को खत्म करने की कोशिशें तेज होने जा रही है महामंत्री मुन्ना सिंग चुहान नहीं कहा है कि पार्टी आलाकमान के निर्देशों को गम्परिता से लिया जा रहा है प्रक्रिया शुरू कर दी गई है विकास निगर के डाग पत्थर इलाके में सडकों और नालियों की हालत काफी खस्ता है जिससे ग्रामिट काफी मुश्किलों का सामना कर रही है